हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? ये बहुत नाइंसाफी है। जी हाँ, आज आईसीएआई ने मेरे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ बहुत नाइंसाफी की है, क्योंकि आज का पेपर अबव एवरेज पेपर था। I won't say ICAI ने डिफिकल्टी लेवल में इतना खेला है। Question number one of course बहुत लेंदी था, लेकिन ये पेपर बहुत ही डिफिकल्ट या फिर बहुत ही आउट ऑफ बॉक्स नहीं था। ऐसे भी क्वेश्चंस थे जो मॉड्यूल में थे, ऐसे भी क्वेश्चंस थे जो case study digest में थे। तो अगर आपने case study digest ढंग से किया होता तो बहुत सारे क्वेश्चंस के छोटे-छोटे पार्ट्स case study digest में से पूछे गए थे। सो ये पेपर ऑफ कोर्स इजी नहीं था, लेकिन पेपर डिफिकल्ट या फिर कुछ आउट ऑफ द बॉक्स भी पेपर नहीं था। अगर आपने ढंग से ये पेपर रीड करके उसे अटेम्प्ट किया हो तो एटलीस्ट 50-60 मार्क्स लाना कोई बहुत डिफिकल्ट चीज नहीं थी। लेकिन आईसीएआई कहां खेल गई, आईसीएआई ने ना इंसाफी कहां की, तो ये पेपर एक्सट्रीमली लेंदी था। जो पेपर सेटर है ना, वो खुद अगर ये पेपर लिखने बैठता तो शायद वो भी ये पेपर कंप्लीट ना कर पाता, क्योंकि ये पेपर बहुत ही लेंदी था। I can understand आप लोगों को लग रहा होगा कि सर मेरा पेपर छूट गया है, इसकी वजह से आपको लग रहा है कि सर मेरा पेपर अच्छा नहीं गया है, मैं पास हो गया नहीं। लेकिन ट्रस्ट मी, ये पेपर काफी लेंदी था और ऑलमोस्ट 80-85% स्टूडेंट्स है जिनका पेपर आज छूट गया था और 90% ऐसे स्टूडेंट्स है जिनको ये पेपर अबव एवरेज लगा था। इसीलिए बिल्कुल भी डरना नहीं है, आप सब एक सेम बोट में हो। ये पेपर सबके लिए लेंदी था और सबके लिए अबव एवरेज था, इसलिए बिल्कुल भी डरना नहीं है। और आईसीएआई ने क्या किया, आईसीएआई ने दो तीन कॉन्सेप्ट्स एक साथ एक ही क्वेश्चन में टेस्ट कर लिए थे। यानी हर एक क्वेश्चन ऐसा नहीं था कि स्टैंड अलोन कॉन्सेप्ट पर है, उसमें वो Chapter के दो तीन क्वेश्चंस या फिर वो Chapter के या फिर अलग-अलग चैप्टर्स के तीन चार कॉन्सेप्ट्स को मिक्स करके उन्होंने एक क्वेश्चन बनाया था, which we can surely accept, क्योंकि हम CA Final लेवल का पेपर लिख रहे हैं तो CA Final के लेवल में एटलीस्ट वो लोग इतना तो इंटरचेंज, इंटर रिलेशन, कोरिलेशन सब करेंगे। तो वहां पे I won't complain कि आईसीएआई ने नाइंसाफी की है, लेकिन श्योरली पेपर बहुत ही लेंदी था, ये आईसीएआई ने हमारे साथ गलत किया है। लेकिन आपको डरना नहीं है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आईसीएआई जब भी ऐसी मस्ती करता है तभी ट्रस्ट मी वो चेकिंग एकदम इजी करता है। आईसीएआई जब भी जब भी पेपर डिफिकल्ट या लेंथी निकालता है तभी आईसीएआई का चेकिंग एकदम इजी होता है। आईसीएआई दिल खोल के मार्क्स देता है। आपको लग रहा होगा कि सर मुझे 40 आएगा या नहीं, उसका डाउट है, बट ट्रस्ट मी जब भी आपकी मार्कशीट आएगी ना, आप में से ही एटलीस्ट 50-60% ऐसे स्टूडेंट्स हो गए जो 40 का सोच रहे थे कि सर 40 नहीं आएगा, लेकिन उन्हें पेपर में एग्जेम्पशन दिखेगा। आई बेट दिस, क्योंकि आईसीएआई डिफिकल्ट और लेंदी पेपर्स का चेकिंग एकदम इजी करता है, दिल खोल के मार्क्स देता है, इसलिए बिल्कुल भी डरना नहीं है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। हमारा ग्रुप वन का ये फर्स्ट पेपर SCMPE अब हो गया है। अभी हमें किस पर फोकस करना है? अभी हमें फोकस करना है डीटी और इलेक्टिव पे। आपका जो क्वेश्चन वन था वो जैसे मैंने कहा it was very lengthy question, चार पांच पांच के, चार पांच पेजेस का तो क्वेश्चन दे दिया था, इसलिए वो लेंदी था। लेकिन क्वेश्चन टू से सिक्स जो थे वो मैनेजेबल थे, सिर्फ वो लोग ने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को टच किया था। ट्रांसफर प्राइसिंग हो गया, बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल हो गया, बजटरी कंट्रोल जैसे Chapter में से एक छोटा Chapter था वो शायद हम इग्नोर कर जाए, लेकिन उसमें से वो लोग ने 25-30 MARKS का पूछ लिया था, जो आईसीएआई हर बार करता है, कोई एक Chapter पर्टिकुलर उठाता है और वो Chapter में से 25-30 MARKS का पूछ लेता है, ठीक है। तो चलेगा, don't worry, budgetary control कोई बहुत खास Chapter नहीं था, आप सबने अच्छे से पढ़ा होगा और उसके जो आंसर्स थे वो आपने लिखे होंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस case study digest में से, तो इनकेस ये मेरा वीडियो कोई मई 23 वाला या नवंबर 23 वाला देख रहा है तो ध्यान रखना, case study digest इग्नोर मत करना और case study digest का पूरा revision, सारे केस स्टडीज मैंने मेरे चैनल पे कवर की है, तो आप जरूर वो case study digest देख लेना। अभी आते हैं नवंबर 22 स्टूडेंट्स पे, SCMPE का पेपर हो गया, आपका रिजल्ट एकदम अच्छा आएगा, आईसीएआई आपको बढ़िया MARKS देगा SCMPE में, ठीक है। इसलिए डरना नहीं है, टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल भी वरी नहीं करना है, बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, क्योंकि पूरे इंडिया के लिए पेपर डिफिकल्ट था, सबके लिए पेपर लेंदी था, सबका पेपर छूटा है, तो हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, सबका ऐसे ही हुआ है, इसलिए बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अभी जो गेम चेंजर है वो है इलेक्टिव और डीटी और आईडीटी, ये तीन पेपर में आप अच्छे से स्कोर कर लो तो SCMPE में शायद जो आपके प्लस माइनस मिस्टेक्स हुए वो सारे रिजॉल्व हो जाएंगे और आप ओवरऑल बेसिस पे यही अटेम्प्ट में CA बन जाओगे। Now you will ask me sir elective में सबसे अच्छा कैसे स्कोर करें, तो मैंने खुद इलेक्टिव में 80 प्लस स्कोर किया था। सर आपको इलेक्टिव में 80 प्लस आए थे, हमें भी बताओ ये 80 प्लस का राज क्या है, तो वो मैं ये वीडियो में शेयर नहीं करूंगा, लेकिन ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे how to get 80 plus in elective, electives के इलेक्टिव सब्जेक्ट के प्रो टिप्स का वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया है, तो आप ये वीडियो में से तुरंत अभी वो वीडियो में जाना और इलेक्टिव पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है ताकि आप सबको 80 प्लस MARKS आ सके इलेक्टिव में, उसकी सारी स्ट्रैटेजी, सारी प्रो टिप्स और एग्जाम प्रेजेंटेशन टिप्स मैंने वो वीडियो में शेयर की है। तो अभी तुरंत ये वीडियो खत्म करने के बाद आप वहां पे जाना और वो वीडियो 1.5x या 2x की स्पीड पर देख लेना ताकि आप सबको भी इलेक्टिव में एग्जेम्पशन आ जाए। और एक क्वेश्चन है कि सर क्या हम आज डीटी पढ़ सकते हैं? जी हां, आप बिल्कुल पढ़ सकते हो। आज आप डीटी पढ़ो, I would suggest आज पीजीबीपी, कैपिटल गेन, ऐसे जो बड़े बड़े चैप्टर्स है ना जो 1.5 डेज डीटी वाले में आपका बहुत टाइम ले लेंगे, उनको आज फटाफट कवर कर दो। और तीन चार चैप्टर्स जिसके नाम मैं अभी ले रहा हूं उन्हें आपको 1.5 डेज में ही अच्छे से करना है। फॉर एग्जांपल टीडीएस, टीडीएस का क्वेश्चन डीटी के पेपर में आता ही है, इसीलिए उसको 1.5 डेज में करना। चैरिटेबल ट्रस्ट उसको 1.5 डेज में करना। और इंटरनेशनल टैक्सेशन के जो चैप्टर्स है, DT double A, NR taxation, transfer pricing, ये सारे जो चैप्टर्स है वो भी 1.5 डेज में करना। ये जो चार पांच चैप्टर्स है ना, इंटरनेशनल टैक्स, टीडीएस और चैरिटेबल ट्रस्ट, इन्हें अगर आप एग्जाम के पहले ही करते हो तो आपको अच्छे से याद रहेंगे और पेपर में ये चैप्टर्स के क्वेश्चन दिखने ही वाले हैं, इसीलिए आपका डीटी का पेपर भी ये सारे क्वेश्चंस देखे तो आप अच्छे से लिख पाओगे। तो इलेक्टिव में भी अभी एग्जेम्पशन स्कोर करना है, डीटी में भी एग्जेम्पशन स्कोर करना है, और आईटीटी के लिए हम वापस डीटी का जब भी पेपर रिव्यू में मिलेंगे तभी I will share you some strategies, ठीक है। तो बिल्कुल भी डरना नहीं है, बिल्कुल भी टेंशन लेना नहीं है। SCMPE हो गया है, वो पेपर को कहीं ड्रॉअर में लॉक करके रख दो। सबके लिए डिफिकल्ट था, सबके लिए लेंदी था, ठीक है। तो भूल जाओ, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, इलेक्टिव के लिए प्रिपेयर करो, खुश हो जाओ। एक ही ऐसा पेपर है जब आप जो बुक्स लेके जा जाना चाहते हो वो लेके जा सकते हो, बिंदास कॉपी करो, लीगली हम कॉपी कर सकते हैं अगले नेक्स्ट पेपर में, तो ठीक है। जितने भी बुक्स आपको लेके जाना है सब लेके जाना, और स्ट्रेटेजी वीडियो मेरा देख लेना, वहां पे मैंने चीजें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शेयर की है। कोई बुक भूल मत जाना, इंडेक्स मत भूल जाना, एक लिस्ट प्रिपेयर करके रखना आपको क्या क्या लेके जाना है, और वो सब ढंग से भूले बिना इलेक्टिव पेपर में लेके जाना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। SCMPE लेके बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है। इलेक्टिव और डीटी में अभी जोर शोर से मेहनत करो, I am sure आप सब ग्रुप टू ये बार क्लियर कर जाओगे, और आपके नाम के आगे वो जो CA, जो प्रेशियस अल्फाबेट्स है, प्रेशियस वर्ड है, वो प्रीफिक्स आपके नाम के आगे जुड़ जाएगा और आप जरूर ये अटेम्प्ट में CA बन जाओगे, ठीक है। तो पढ़ते रहना, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, all the best for exams.